एक छोटे से बच्चे से लेकर एक बड़े आदमी तक सभी ने cadbury अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी ना कभी तो खाई ही होगी। cadbury के लिए हम सभी के दिलों में बहुत जगह है और यही वजह है कि cadbury 200 सालों से चलती ही चली जा रही है। तो चलिए मैं आपको हमारी पसंदीदा चॉकलेट की कंपनी की कुछ जानकारी देता हूँ। cadbury एक मल्टीनेशनल कन्फेक्शनरी कंपनी है जिसके ओनर मॉन्डलीज इंटरनेशनल है और ये दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट कन्फेक्शनरी कंपनी है जो 50 से भी ज़्यादा देशों में चलती है और इसका सबसे फेमस प्रोडक्ट है डेयरी मिल्क, जो इंडिया के हर इंसान ने ज़रूर खाई होगी। अब मैं आपको इस कंपनी की शुरुआत की तरफ ले चलता हूँ। 1824 में मिस्टर जॉन cadbury ने इंग्लैंड में चाय, कॉफ़ी और ड्रिंकिंग चॉकलेट बेचना चालू किया था और 1831 तक उन्होंने काफ़ी सारी नई नई वैरायटीज़ बना दी, लेकिन वो अपने प्रोडक्ट्स केवल अमीर लोगों को ही बेचते थे क्योंकि उनको चॉकलेट और कोकोआ बनाने के लिए काफ़ी पैसा खर्च करना पड़ता था। और 1847 में उन्होंने अपने भाई मिस्टर बेंजामिन cadbury को कंपनी में पार्टनर बना लिया और उनकी कंपनी cadbury ब्रदर्स के नाम से फेमस हुई और उन्होंने लंदन में एक ऑफिस खोल लिया और 1854 में उन्हें एक रॉयल वारंट मिला, जिसका ये मतलब था कि वो लोग क्वीन विक्टोरिया के लिए चॉकलेट और कोकोआ मैन्युफैक्चर करेंगे। लेकिन फिर 1850s में इस कंपनी के प्रॉफिट्स लॉसेस में कन्वर्ट होते चले गए और काफ़ी सालों तक इनका बिजनेस अच्छा नहीं चला। और फिर 1961 में मिस्टर जॉन के दोनों बेटे मिस्टर रिचर्ड cadbury और मिस्टर जॉर्ज cadbury ने कंपनी को चलाना चालू किया और उस समय उनकी कंपनी बहुत ही ज़्यादा ख़राब हालत में थी। उनके एम्प्लॉयज़ 20 से केवल 11 रह गए थे और उनके फंड्स भी ख़त्म हो रहे थे। लेकिन फिर उन दोनों ने स्ट्रैटेजी बनाई और चाय और कॉफ़ी को भूलकर उन्होंने चॉकलेट पर फोकस किया और उसकी क्वालिटी भी बहुत इम्प्रूव करी और इस सब की वजह से 1864 तक कंपनी ने फिर से प्रॉफिट्स देना चालू कर दिए और उन्हें असली ब्रेक थ्रू तो तब मिला जब उन्होंने अपनी इम्प्रूव्ड कोकोआ को ब्रिटेन में बेचना चालू किया और फिर उन्होंने 1870s में एक्सपोर्ट करना भी चालू कर दिया। 1880s में वो चॉकलेट कन्फेक्शनरीज भी बनाने लगे और 1897 में इन्होंने अपनी मिल्क चॉकलेट बार्स भी इंट्रोड्यूस करे और दो सालों बाद 1899 में cadbury एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बन गई। फिर 1905 में इन्होंने वो चॉकलेट बनाई जिसके हम सभी फ़ैन हैं। आप सही सोच रहे हैं, मैं डेयरी मिल्क की ही बात कर रहा हूँ। और इस चॉकलेट में ख़ास बात ये थी कि इस चॉकलेट में बाकी चॉकलेट्स के मुकाबले में बहुत ज़्यादा दूध होता था और शुरुआत से ही इसका रैपर पर्पल कलर का था और 1914 तक डेयरी मिल्क cadbury की बेस्ट सेलिंग प्रोडक्ट बन गई। और आज जो हम cadbury की सेलिब्रेशंस वाला बॉक्स गिफ्ट करते हैं वो 1915 में मिल्क ट्रे के नाम से प्रोड्यूस किया गया था और इन्होंने धीरे धीरे काफ़ी सारे नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करे, जैसे Dairy Milk fruit and nut, flake, cream filled egg और भी बहुत कुछ। 1930 तक Cadbury twenty fourth largest British manufacturing company बन गई और डेयरी मिल्क की पूरे चॉकलेट मार्केट में 60 परसेंट हिस्सेदारी थी और इन्होंने बहुत सारी कंट्रीज़ में मैन्युफैक्चरिंग करना चालू किया, जिसमें इंडिया भी एक थी और इन्होंने आगे चल के काफ़ी सारी कंपनीज़ को एक्वायर किया और ये ऐसे ही आगे बढ़ती रही। अपने बचपन के दोस्तों के साथ cadbury की तरह ये वीडियो भी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और अगर आपको डेयरी मिल्क पसंद है तो वीडियो पर एक लाइक तो बनता है और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।